Hello everyone, welcome to success with Rai academy. Live mock test की जो सीरीज चल रही है उसमें आज हमारा टेस्ट नंबर 21 है। इससे पहले हम टोटल 20 टेस्ट को कवर कर चुके हैं, जो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं लाइव mock test सेक्शन में, जिसमें हम टोटल 20 टेस्ट को कवर कर चुके हैं। हालांकि ये लाइव सेशन नहीं है, ये रिकॉर्डिंग करके आपको अपलोड किया जा रहा है और लाइव सेशन में थोड़ा सा दिक्कत आ रही है, इसलिए हम इसको रिकॉर्ड कर रहे हैं। आगे से आपको कोशिश करूंगा कि जितने भी वीडियो हैं वो आपको लाइव उपलब्ध हों। तो आज का जो ये वीडियो है वो भी एसएससी में या फिर जो यूपीएससी के जो सॉरी यूपी ट्रिपल एससी के या फिर यूपी पीसीएस के जो क्वेश्चन हैं ये उनको लिया गया है, जो विगत वर्षों में किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। ये सारे क्वेश्चन अभी भी इंपॉर्टेंट बने हुए हैं, यानी कि किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आप इस टेस्ट को, यानी जो पहले भी टेस्ट लिए गए हैं उनको जरूर देखिएगा। और इस टेस्ट में आप करिएगा क्या, एक कॉपी और पेन लेकर बैठिए। सबसे पहले आप, मैं जो क्वेश्चन पढ़ूंगा उसको सुनिए, चार ऑप्शंस देखिए और अपने आंसर को अपनी कॉपी पर लिख लीजिए। जब वीडियो एंड होगा तो आप जज करिएगा कि आपने 10 में से कितने प्रश्नों का सही उत्तर दिया है। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? यानी एक गलत है, बाकी तीन सही हैं, आपको उस गलत को चुनना है। तो यहाँ पर सबसे जो पहला क्वेश्चन ऑप्शंस है वो है गोस्वामी समिति। क्या इसका संबंध औद्योगिक रुग्णता की समस्या से था? जानकी रमन समिति, क्या इसका संबंध शेयर घोटाले की जांच पड़ताल से था? तीसरा है सच्चर कमेटी, क्या ये मुस्लिम वर्ग के सुधार से संबंधित है? या फिर चौथा ऑप्शन यहां पर होगा तारपोर, तारापोर, तारापोर समिति, क्या इसका संबंध कृषि क्षेत्र में कर हेतु था? तो यानी कि चार ऑप्शंस हैं, आपको राइट आंसर देना है। आप अपने आंसर को कॉपी पर लिख सकते हैं। उससे क्या होगा कि आप जब अपने आंसर को लग, टिक कर लेंगे या लिख लेंगे, उसके बाद जब मैं आंसर आपको बताऊंगा तो वो आपको एक बार में ही याद हो जाएगा। चलिए अब आपको इसका राइट आंसर बताते हैं। इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन, तारपोर समिति। देखिए तारपोर समिति का जो संबंध है वो पूंजी खाता परिवर्तनीयता के लिए भारत की तत्परता का आकलन करने तथा इसके क्रियान्वयन के लिए समय सीमा और रूपरेखा प्रदान करने के लिए तैयार की गई थी, यानी कि समिति को गठित किया गया था। इस समिति को उन्नीस सौ सत्तानवे में गठित किया गया था और इन्होंने उसी समय अपनी रिपोर्ट भी प्रस्तुत कर दी गई थी। इसकी अनुशंसाओं यानी कि इसकी सिफारिश पर भारत के पूंजी खाते के क्रमिक उदारीकरण का आधार बनाया गया। बाकी गोस्वामी समिति औद्योगिक गुणता से है, जानकी रमन समिति शेयर घोटाले की जांच से है, सच्चर कमेटी मुस्लिम वर्ग में सुधार से है। ये आप याद कर लीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट और कई बार एसएससी के एग्जाम में पूछा जा चुका है कि मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि कौन सी है, यानी कि मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है। ऑप्शंस हैं स्टॉपेज, मलियस, फेमर या फिर पीनल। यहाँ चार ऑप्शंस हैं, ये फीमर होगा, फीमर। चार ऑप्शंस हैं, आपको राइट आंसर बताना है। आप अपने आंसर को अपनी कॉपी पर लिख लीजिए, फिर मैं इसका राइट आंसर आपको देता हूँ। I hope आपने अपने आंसर को टिक कर लिया होगा। अब इसका आंसर मैं आपको बताता हूँ, स्टॉपेज, यानी कि पहला ऑप्शन, मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि है स्टॉपेज, और ये एक कान की हड्डी होती है जिसका जो साइज है वो तीन गुणे दो दशमलव पाँच मिलीमीटर होता है, और ये मध्य कर्ण में तीन हड्डियां होती हैं। देखिए कान में लगभग तीन हड्डियां होती हैं, मैलियस, स्टेपेज और इनकस। तो ये जो स्टेपेज है वो सबसे छोटी हड्डी होती है कान की, और इसका जो आकार होता है वो घंटी के तरीके दिखाई देता है। अब आपको ये भी जानना चाहिए कि सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है शरीर की, वो होती है फीमर। फीमर को सबसे बड़ी हड्डी बोला जाता है। ये जांघ की हड्डी होती है, फीमर जो है वो जांघ की हड्डी होती है। अगर आपसे ये भी पूछता है कि मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी कौन सी है, तो भी आपका राइट आंसर फीमर होगा। आपको ये भी बता दें कि मानव शरीर में टोटल 206 हड्डियां होती हैं। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता में दिए गए स्थलों, यहाँ पर होगा स्थल में कौन सा सुमेलित नहीं है। बाकी तीन तो मैच करते हैं, एक मैच नहीं करता है। तो क्या आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है, क्या लोथल गुजरात में है, क्या दैमाबाद महाराष्ट्र में है, या फिर क्या मुंडीगाक पंजाब में है? चलिए आप अपना आंसर दीजिए। आपने अपना आंसर लिख लिया होगा। इससे पहले का अगर आपने टेस्ट नंबर ट्वेंटी देखा होगा तो उसमें मैंने आपको बताया था कि दैमाबाद में तांबे का एक रथ मिला था खुदाई में, और आपको ये भी बताया था कि दैमाबाद महाराष्ट्र में स्थित है, इसलिए थर्ड ऑप्शन तो यहाँ पर नहीं होगा। लोथल गुजरात सुनने से ही लगता है, हजार बार आपने सुना होगा, तो सेकंड ऑप्शन भी नहीं होगा। अब यहाँ पर आपका वन और फोर्थ बचता है, तो आपने I hope सही आंसर टिक कर दिया होगा। अब मैं इसका आंसर आपको बताता हूँ। इसका आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन, मुदिगार सॉरी मुडिगाक पंजाब में नहीं है, ये है आपका अफगानिस्तान के कंधार प्रांत में स्थित है ये, और ये पुरातात्विक स्थल है।
यहाँ पर हड़प्पा की संक्रमणकालीन अव्यवस्था के दौरान बना एक पैलेस पता चला है। इस पैलेस के बारे में भी कुछ खास बातें हैं, जैसे कि मुंडीगाक कांस्य युग में हेमंद संस्कृति का केंद्र था। यह शाह मकसूद के पास कंधार से लगभग 55 किलोमीटर उत्तर पश्चिम में कुशक ए नखुद नदी के उत्तरी जल निकासी पर स्थित है। यहाँ मिले बचे हुए अवशेषों से पता चलता है कि यहाँ एक मंदिर भी था। यहाँ एक बड़े खुलेपन दरवाजे भी थे। यहाँ मिट्टी और ईंट की दीवारें थीं जो पत्थर की नींव पर बनी थीं। गर्मी से राहत भी ये दिलाती थीं। तो ये इसका राइट आंसर भी आपको पता चल गया। अब फोर्थ क्वेश्चन पर आते हैं कि भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन निम्नलिखित में से कौन बुला सकता है? भारत का संयुक्त, भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुला सकता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या फिर लोकसभा अध्यक्ष? चार ऑप्शंस हैं, आपको अपना राइट आंसर देना है। इसका ये क्वेश्चन भी एसएससी में कई बार पूछा जा चुका है और आपको इसका राइट आंसर भी पता होगा। अगर नहीं भी पता है तो भी आप कोई एक आंसर दीजिए, फिर मैं आपको इसका राइट आंसर एक्सप्लेनेशन के साथ बताता हूँ। चलिए, इसका राइट आंसर हम आपको बताते हैं। इसका राइट आंसर होगा फ़र्स्ट ऑप्शन, भारतीय संसद का संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति द्वारा बुलाया जा सकता है और इसका प्रावधान किया गया है अनुच्छेद 108 में, ये भी याद रखिएगा। और इसकी अध्यक्षता लोकसभा के अध्यक्ष या उनकी अनुपस्थिति में लोकसभा के उपाध्यक्ष करते हैं। मतलब सबसे पहले राष्ट्रपति का अधिवेशन राष्ट्रपति बुलाते हैं, उसके बाद लोकसभा अध्यक्ष का रोल आता है, फिर उपाध्यक्ष का रोल आता है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन पर आते हैं। भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था किस अनुच्छेद के तहत, यानी किस संविधान संशोधन जो था वो किस क्रम का था, उद्देशिका का जो संविधान संशोधन था वो किस क्रम का था? ऑप्शंस हैं सत्रहवें संशोधन द्वारा, चौबीसवें संशोधन द्वारा, बयालीसवें संशोधन द्वारा या फिर चौवालीसवें संशोधन द्वारा। चलिए इसका राइट आंसर हम आपको बताते हैं। इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। अब ये आप जान लीजिए कि बयालीसवां संविधान संशोधन है क्या। पहली बात तो ये 1976 में इंदिरा गांधी के काल में संशोधन किया गया था। इस संशोधन के तहत भारतीय संविधान में तीन नए शब्द समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष एवं अखंडता को शामिल किया गया था। इसमें राष्ट्रपति को कैबिनेट की सलाह के लिए बाध्य पर उपबंध शामिल किया गया था। इसके तहत संवैधानिक संशोधन को न्यायिक प्रक्रिया से बाहर किया गया और नीति निर्देशक तत्वों को व्यापक बनाया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट, पेंसिल की जो लीड होती है वो किससे बनी हुई होती है? पेंसिल की जो लीड होती है वो किससे बनी हुई होती है? चार ऑप्शंस हैं। पहला है सीसा, यहाँ पर सीसा होगा। दूसरा है एंटीमनी, तीसरा है ग्रेफाइट, या फिर चौथा है उपयुक्त में से कोई नहीं। चार ऑप्शंस हैं, आपको अपना राइट आंसर देना है। तो I hope आपने राइट आंसर लिख लिया होगा। अब हम आपको इसका राइट आंसर बताते हैं, थर्ड ऑप्शन ग्रेफाइट। देखिए ग्रेफाइट सबसे अधिक पहचाने जाने वाला प्राकृतिक पदार्थ है और इसका उपयोग आमतौर पर पेंसिल की लीड बनाने में किया जाता है। लिथियम आयरन बैटरी जैसे उभरती हुई तकनीकों में भी इसका इस्तेमाल किसी न किसी रूप में होता रहता है। सेवेंथ क्वेश्चन है कि स्वावलंबन कार्यक्रम केंद्र सरकार द्वारा क्यों प्रारंभ किया गया था या किसके लिए प्रारंभ किया गया था? तो चार ऑप्शंस हैं। पहला ऑप्शन है विकलांगों के लिए, दूसरा है गरीबों के लिए, तीसरा महिलाओं के लिए, या फिर चौथा है वृद्धों के लिए। चार ऑप्शंस हैं। चलिए इसका राइट आंसर हम आपको बताते हैं। इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन, विकलांगों के लिए स्वावलंबन योजना शुरू की गई थी। 2010 में इसको लॉन्च किया गया था। स्वावलंबन योजना एक सरकारी समर्थित माइक्रो पेंशन योजना थी जिसकी निगरानी पेंशन फंड विनियमन और विकास प्राधिकरण, जिसे PFRDA बोला जाता है, उसके द्वारा किया गया था। एट्थ नंबर है, पूर्व मीमांसा विचारधारा के प्रणेता कौन थे? पूर्व मीमांसा विचारधारा के प्रणेता कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है जैमिनी, दूसरा है बादरायण, तीसरा है विश्वामित्र, या फिर चौथा है कणाद। चार ऑप्शंस हैं, आपको इसका राइट आंसर बताना है। I hope अब तक आपने अपना आंसर कॉपी पर लिख लिया होगा। चलिए इसका राइट आंसर बताते हैं। इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन जैमिनी। देखिए किसी विषय पर गहराई से किए गए विचार विमर्श को मीमांसा कहते हैं। मीमांसा दर्शन में धर्म क्या है, इस विषय पर मीमांसा की गई है। इसके अनुसार वेद वाक्य में लक्षित अर्थ धर्म क्या है, इस पर गहनता से अध्ययन किया गया। तो जैमिनी, जैमिनी के बारे में भी थोड़ा सा जान लीजिए कि ये जर्मन भिक्षुक थे, धर्मशास्त्री थे, विश्वविद्यालय में प्राध्यापक थे, पादरी एवं चर्च सुधारक थे, जिनके विचारों के द्वारा प्रोटेस्टेंट सुधार आंदोलन प्रारंभ किया गया था। नाइन्थ नंबर है, भारत का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? चार ऑप्शंस हैं, राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद, स्वामी श्रद्धानंद।
चार ऑप्शंस हैं, आपको इसका राइट आंसर बताना है। मार्टिन लूथर, भारत का मार्टिन लूथर किसे कहा जाता है? चार ऑप्शंस हैं। चलिए अब आपको इसका राइट आंसर बताते हैं। स्वामी दयानंद सरस्वती को भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है। इससे ज़्यादा कुछ पूछेगा नहीं तो एक्सप्लेनेशन की जरूरत है नहीं। आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि कौन कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बना है? कौन कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं बना है? चार ऑप्शंस हैं, बीजी तिलक, सेकंड ऑप्शन है बदरुद्दीन तैयब जी, तीसरे हैं जी के गोखले, चौथे हैं गांधी जी। तो इससे चार ऑप्शंस में आपको राइट आंसर बताना है। I hope आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। अब मैं आपको इसका राइट आंसर बताता हूं। इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन बीजी तिलक, जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कभी भी अध्यक्ष नहीं बने हैं। बदरुद्दीन तैयब जी 1887 से 1888 तक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। जी के गोखले 1905 में कांग्रेस के अध्यक्ष बने और गांधी जी 1924 में राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। तो ये आज के यानी टेस्ट नंबर 21 के 10 क्वेश्चन थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर इस वीडियो से संबंधित कोई भी आपके सुझाव हैं तो आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।